ड्रिप इरीगेशन को खेत में इंस्टॉल करने के पहले हमें यह ज़रूर पता होना चाहिए कि हमारी क्या रिक्वायरमेंट है और हमारा बजट कितना है। अगर ये दो बातें आपको खेत में ड्रिप इंस्टॉलेशन के पहले पता होगी तो कोई भी कंपनी आपकी अज्ञानता का फ़ायदा नहीं उठा सकती और आपकी जेब से एक भी पैसे की फिजूल खर्ची नहीं होगी, क्योंकि ड्रिप इरीगेशन सिस्टम बीस हज़ार से एक से डेढ़ लाख रुपए तक इंस्टॉल होते। नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल Creative Kisan में। वैसे तो सिंचाई के कई सारे तरीके, पर जिन तरीकों को किसान भाई ज़्यादा उपयोग करते वे इस प्रकार है: flood irrigation system, drip irrigation system, micro irrigation system और हमारा स्प्रिंकल सिस्टम। आज हम इस वीडियो में ड्रिप इरीगेशन सिस्टम के बारे में बात करेंगे। हम इस वीडियो में मुख्यतः इन चार पॉइंट्स पर बात करेंगे। Number one, drip irrigation system क्या है। Number two, drip irrigation system किस तरह से वर्क करता है और इसके क्या-क्या कंपोनेंट है। नंबर थ्री, एक एकड़ के लिए अगर हम ड्रिप इरीगेशन को इंस्टॉल करते हैं तो इसमें हमारा कितना खर्च आता है। Number four, drip irrigation system का उपयोग हम किन-किन फसलों में कर सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। मैं दावा करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आप खुद अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपने खेत में ड्रिप इरीगेशन का खर्चा निकाल पाएंगे और कोई भी कंपनी आपसे एक भी रुपया ज़्यादा नहीं ले पाई। तो बिना समय नष्ट किए आते हैं हमारे पहले पॉइंट पर, ड्रिप इरीगेशन सिस्टम क्या है। ड्रिप इरीगेशन मेथड के अंदर हम पानी को बूंद-बूंद करके हमारे पौधे या फिर पेड़ की जड़ में सीधा पहुंचाते, जिससे हमारे पौधे की जड़ पानी को धीरे-धीरे सोखती रहती है। इसके साथ ही हम ड्रिप के साथ में वाटर सोल्यूबल खाद भी दे सकते हैं। इस तरह से हमारे पानी और खाद दोनों की बचत होती है और इस प्रोसेस को हम ड्रिप इरीगेशन मेथड बोलते हैं। अब आते हैं हमारे दूसरे पॉइंट पर, ड्रिप इरीगेशन सिस्टम के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं। ड्रिप इरीगेशन सिस्टम के अंदर मुख्यतः पांच कंपोनेंट आते हैं। पहला हमारा फिल्टर आता है। फिल्टर के भी दो टाइप के फिल्टर होते हैं, सैंड फिल्टर और हाइड्रोसाइक्लोन फिल्टर। उसके बाद में हमारी सब पाइपलाइन आती है जो कि दो इंच का पीवीसी पाइप होता है। सब पाइपलाइन के साथ में एक बॉल वॉल आता है। आपको फिल्टर और सब पाइपलाइन के बीच में एक बॉल वॉल लगाना पड़ता है। फिर हमारी सब पाइपलाइन से ड्रिप पाइपलाइन जाती है जो कि 12 एम एम, 16 एम एम और 20 एम एम तक की होती है। सब पाइपलाइन के एंड में एक फ्लश वॉल लगा होता है। अब हम जानते हैं कि ड्रिप इरीगेशन सिस्टम किस तरह से काम करता है। हमारे वाटर सोर्स यानी कि हमारा होल या कुआं से हमारी मेन पाइपलाइन आती है। हमारी मेन पाइपलाइन से हम फिल्टर को कनेक्ट करते हैं और फिल्टर से हमारी सब पाइपलाइन जाती है। फिल्टर और सब पाइपलाइन के बीच में हमारा बॉल वॉल लगा होता है। हमारी सब पाइपलाइन से हमारी ड्रिप लाइन जाती है। अब हम ड्रिप लाइन को सब पाइपलाइन में किस तरह से इंस्टॉल करते हैं यह समझने के लिए आप वीडियो में आगे देख सकते हैं। इस सब पाइपलाइन में हम ड्रिल की सहायता से 16 एम एम का एक होल करेंगे। इस ड्रिल की सहायता से यहाँ पर कुछ इस तरह से आपका होल रहेगा। फिर यहाँ पर आपको इस सब पाइपलाइन में ग्रोमेट लगाना है कुछ इस तरह से।
इस ग्रोमेट को हम टेकअप लगाएंगे। इस टेकअप को हम एक फीट या डेढ़ फीट चौड़ी ड्रिप पाइपलाइन से कनेक्ट करेंगे। इस एक या डेढ़ फीट चौड़ी ड्रिप पाइपलाइन हमने इसलिए ली है ताकि जब हमें हमारे खेत की जुताई करना पड़े तब यह अलग से सेपरेट रहेगी और हम आसानी से खेत की जुताई कर पाएंगे। इस छोटी ड्रिप पाइपलाइन को हम स्ट्रेट कनेक्टर विद टेप की सहायता से कनेक्ट कर देंगे। इस टेप का उपयोग यह है कि हमें जिस लाइन में पानी देना है उस लाइन में हम पानी दे सकते हैं और जिसमें बंद करना है तो उसमें हम सिंपल इसे बंद कर सकते हैं, ऑन और ऑफ। फिर इस टेप को हम यहाँ पर आप आसानी से अपनी ड्रिप पाइपलाइन लगा सकते हैं। ड्रिप पाइपलाइन के एंड में आपको एंड कैप लगाना पड़ेगी। आपको जिस होल का यूज़ नहीं है तो आप उसे बंद भी कर सकते हैं इस कनेक्टर की सहायता से। हमारे सब पाइपलाइन के सेंटर में हम एक और बॉल वॉल लगाते हैं ताकि हमें अगर आधे खेत में पानी नहीं देना है और आधे खेत में पानी देना है तो हम इसे सिंपल यहाँ से बंद करके हमारे वाटर के फ्लो को कंट्रोल कर सकते हैं। इसलिए आप जब भी ड्रिप इंस्टॉल करें तो सब पाइपलाइन के सेंटर में एक बॉल वॉल और अवश्य लगाएं। हमारी सब लाइन के एंड में एक फ्लश वॉल लगा होता है। इस फ्लश वॉल का उपयोग यह है कि हम जो हमारी ड्रिप के अंदर जो भी गंदगी रहती वह बाहर की तरफ निकल जाती। आप इसे चालू पाइपलाइन में ओपन भी कर सकते हैं और इसे बंद भी कर सकते हैं। यानी कि सिंपल है, हमारे होल से जो पानी आता है वह मेन पाइपलाइन के थ्रू आता है। मेन पाइपलाइन से पानी फ्लो होता हुआ फिल्टर से सबलाइन में और सबलाइन से फ्लो होता हुआ ड्रिप पाइपलाइन में जाता है और ड्रिप से सीधे हमारे पौधे की जड़ में। अब आते हैं हमारे तीसरे और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट पर, एक एकड़ ड्रिप इरीगेशन सिस्टम को इंस्टॉल करने में कितना खर्च आता है। ड्रिप इरीगेशन सिस्टम को इंस्टॉल करने के पहले हम हमारे खेत की लंबाई व चौड़ाई को नापते हैं। हम मान लेते हैं कि हमारा खेत वर्ग के आकार का है, तो इसका मतलब यह है कि हमारे खेत की लंबाई और चौड़ाई सेम रहेगी। एक एकड़ में वर्ग के आकार का अगर आपका खेत है तो उसकी लंबाई और चौड़ाई रहेगी 208 फीट और मीटर में यह रहेगी तिरसठ मीटर। हमारे वाटर सोर्स जो कि कुआं या होल से हमारे खेत तक एक मेन पाइपलाइन आती है, इसका खर्च ड्रिप इरीगेशन सिस्टम में इंक्लूड नहीं होता है, क्योंकि यह डिपेंड करता है कि आपके खेत से आपके वाटर सोर्स की डिस्टेंस कितनी है। सैंड फिल्टर का हमारा खर्च आएगा पैंतीस सौ रुपये। पैंतीस सौ रुपये में आपको एक बहुत अच्छी क्वालिटी का सैंड फिल्टर मिल जाएगा। अगर आप इससे कम क्वालिटी या फिर प्लास्टिक का सैंड फिल्टर लगाते तो यह पंद्रह सौ रुपये तक भी आ जाता है। अब हम हमारे खेत में सब पाइपलाइन डालेंगे।
सब पाइपलाइन की लंबाई रहेगी 208 फीट। क्यों रहेगी यह आपको पहले ही हमने समझा दिया था, क्योंकि हमारा खेत वर्ग के आकार का है तो इसकी लंबाई और चौड़ाई सेम रहेगी। इस तरह से हमारे सब पाइपलाइन की लंबाई रहेगी 208 फीट। हम सब पाइपलाइन के लिए 2 इंच का पीवीसी पाइप लेंगे, जिसके 20 फीट का खर्च आता है पाँच सौ पिचहत्तर रुपये। इस तरह हमारा सब पाइपलाइन का खर्च आएगा पाँच हजार सात सौ पचास रुपये। अब हम ड्रिप लाइन की कॉस्ट को निकालते हैं। अगर हम चार बाय चार फीट पर ड्रिप पाइपलाइन लगाते हैं तो हमारी कुल लाइन आएगी बावन। अब यह बावन संख्या कहाँ से आई उसको आप इस तरह से समझ सकते हैं। हमारी खेत की लंबाई थी 208 फीट। 208 में अगर हम चार का भाग देंगे तो कुल लाइन की संख्या आएगी बावन। ड्रिप पाइपलाइन दो तरह की होती है, इनलाइन और आउटलाइन। इनलाइन के अंदर आपको चार होल मिलते हैं ताकि एक होल अगर खराब भी हो जाए तो भी आपका काम चलता रहेगा। वह इनलाइन का उपयोग हम वेजिटेबल्स क्रॉप के लिए ज़्यादातर करते हैं। आउट पाइपलाइन के ऊपर की तरफ एक ड्रिपर लगा होता है। इसका उपयोग हम ज़्यादातर जो हमारी बागबानी वाली फसलें होती है जैसे कि संतरा, नींबू, एप्पल बेर, इनके लिए करते हैं। इन दोनों का खर्च लगभग सेम ही रहता है। सोलह एम एम इनलाइन चालीस सेंटीमीटर, यानी कि सोलह एम एम का डायमीटर होगा ड्रिप की लाइन का, और हर चालीस सेंटीमीटर में आपको ड्रिपर मिलेगा जो कि चार लीटर पानी को छोड़ेगा हर एक घंटे में। ड्रिपर की डिस्टेंस आप कंपनी से बोलकर 20 सेंटीमीटर, 60 सेंटीमीटर, 80 सेंटीमीटर और 100 सेंटीमीटर तक भी रख सकते हैं। यह आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर निर्भर करता है कि आपको ड्रिपर कितनी डिस्टेंस पर चाहिए। ज़्यादातर किसान भाइयों का काम 40 सेंटीमीटर के ड्रिपर में हो जाता है। 16 एम एम की जगह 12 एम एम और 20 एम एम भी आता है। इनकी कॉस्ट लगभग लगभग सेम ही रहती है। 16 एम एम 40 सेंटीमीटर की 300 मीटर की एक कोयल आती है जिसका खर्च रहेगा तीन हजार रुपये। हमें एक एकड़ में तकरीबन 11 कोयल लगेगी। यह संख्या कैसे आई इसको आप कुछ इस तरह से समझ सकते हैं। हमारी खेत की लंबाई थी तिरसठ मीटर और टोटल लाइन थी बावन। इस तरह से तिरसठ इंटू बावन हुआ तीन हजार दो सौ छिहत्तर मीटर, यानी कि ग्यारह कोयल। जब आप ग्यारह कोयल एक साथ खरीदते हैं तो यह आपको आसानी से पच्चीस हजार के आसपास मिल जाएगी, यानी कि हमारा ड्रिप पाइपलाइन का खर्च आएगा पच्चीस हजार रुपये। यहीं पर अगर आपके बेड की डिस्टेंस आठ बाई आठ होती, यानी कि आपके बेड से बेड की दूरी आठ है, तो आपकी ड्रिप पाइपलाइन भी आठ बाई आठ पे ही लगती। इस तरह से आपका ड्रिप का खर्च आता बारह हजार से पंद्रह हजार के बीच। जो हमने पच्चीस हजार रुपये लिए हैं ड्रिप पाइपलाइन के या सालों साल चलने वाली ड्रिप के, इसकी जगह आजकल मार्केट में बहुत सी ड्रिप पाइपलाइन आती है लोकल, जो कि काफ़ी चीप रहती है। आपको दस हजार में तीन हजार मीटर की कोयल आसानी से मिल जाती है। अब हर सिंगल ड्रिप पाइपलाइन के साथ में एक ग्रोमेट लगेगा, एक टेकअप लगेगा, एक जॉइनर लगेगा, एक स्ट्रेट कनेक्टर विद टेप और एंड में एक एंड कैप लगेगी, जिनकी प्राइस कुछ इस तरह से। ग्रोमेट ढाई रुपये पर पीस, टेकअप दो रुपये, एंड कैप एक रुपये, जॉइनर दो रुपये, स्ट्रेट कनेक्टर विद टेप पाँच रुपये। चूँकि हमारी बावन लाइन है तो इन सभी ऐसे सीरीज की हमारी संख्या लगेगी बावन, जिनका कुल खर्च आएगा छः सौ पचास रुपये। अगर आपकी सब पाइपलाइन खेत के सेंटर में लगती तो इन सभी की संख्या आपको डबल लगती, तो आपका एसेसरीज का खर्च आता तेरह सौ रुपये। एक एकड़ में आपको दो बॉलवल लगेंगे जिनका खर्च आएगा तीन सौ रुपये। एक फ्लश वॉल लगेगा जिसका खर्च आएगा सौ रुपये। सोलह एम एम की ड्रिल का खर्च आएगा सौ रुपये। अगर आप ड्रिप के साथ में वाटर सोल्यूबल खाद देते तो आपको वेंचुरी लगेगी जिसका खर्च आएगा पंद्रह सौ रुपये। इन सब खर्च को जोड़कर एक एकड़ drip irrigation system का कुल खर्च आएगा छत्तीस हजार नौ सौ रुपये। इसमें हमारा लेबर का खर्च इंक्लूड नहीं है। इसके साथ ही आप जिस भी कंपनी के साथ में drip irrigation को इंस्टॉल करते तो वह सर्वे का भी खर्च लेती है, तो यह दो खर्च आपके एक्स्ट्रा में आएंगे। अगर आप लोकल से किसी चीप ड्रिप पाइपलाइन का उपयोग करते तो आपका खर्च आता अठारह हजार चार सौ रुपये। इस तरह से आप खुद अपने खेत का सर्वे करके और अपने खेत की लंबाई व चौड़ाई को नापते हुए और अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपने खेत में आने वाले drip irrigation के खर्च को निकाल सकते हैं। आप जिस भी कंपनी के साथ में drip irrigation को इंस्टॉल करते तो उनसे एक एक कंपोनेंट के बारे में जानकारी लें। अगर वह आपको बोलते हैं कि आपको दो फिल्टर लगेंगे और आपके यहाँ पर होल है तो आपको दो फिल्टर की कोई ज़रूरत नहीं है, तो आप उनसे सवाल जवाब करिए और एक एक कंपोनेंट के बारे में डिटेल में जानकारी लीजिए। अब आते हैं हमारे चौथे पॉइंट पर, drip irrigation system का उपयोग हम किन किन फसलों में कर सकते हैं। Drip irrigation system का उपयोग आप वेजिटेबल क्रॉप में टमाटर, शिमला मिर्च, मिर्च, बैंगन, प्याज, इसके साथ ही हमारा करेला, लौकी, गिलकी और भी आप कई सारी फसलों में drip irrigation system का उपयोग कर सकते हैं। फूल गोभी हो गया, हमारी पत्ता गोभी हो गई, ब्रोकली हो गई, इन सभी फसलों में आप drip irrigation system का उपयोग कर सकते हैं। कैश क्रॉप के लिए आप गन्ना व कपास में भी drip irrigation system का उपयोग कर सकते हैं। वहीं हमारी बागबानी की जितनी भी फसलें जैसे कि संतरा, नींबू, एप्पल बेर, एप्पल और भी कई सारी बागवानी वाली फसलें जिनके लिए आप drip irrigation system का उपयोग कर सकते हैं। इस वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब अवश्य करें। अगर आपके drip irrigation system से जुड़े हुए कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हम हमारे हर किसान भाई की कमेंट पढ़ते हैं और कोशिश करते हैं कि उन्हें उनके सवालों के जवाब मिल जाए। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।